आज ना dinner में कुछ बनाने का मन नहीं कर रहा था तो मैं सोच रही थी ऐसा क्या बना जाए जो सब्ज़ी का भी काम करे और रोटी का भी काम कर जाए। तो इसीलिए आज मैं बना रही हूँ paneer tikka lachha roll. तो चलिए इसे शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर 300 ग्राम के करीब पनीर ले रही हूँ और इसे हम क्यूब शेप में कट कर लेते हैं। आपको कौन सी रोल पसंद है मुझे ज़रूर बताना दोस्तों। तो पहले हम पनीर को अच्छे से कट कर लेंगे। पनीर को अच्छे से कट करने के बाद अब हम इसे मैरिनेशन करने के लिए चलते हैं। तो मैरिनेशन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ half teaspoon Kashmir red chilli powder, half teaspoon garam masala, स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। तीन टेबल स्पून हम यहाँ पर डालेंगे दही और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ईजी रेसिपी है दोस्तों, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। हम ज़्यादा ताम झाम नहीं करेंगे पर टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन टेबलस्पून सरसों का तेल। इसे टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। आप इसे थोड़ा सा गर्म करके डालना तो बहुत अच्छा रहेगा। और इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ पर एक टेबलस्पून भुना हुआ बेसन ले रही हूँ। बेसन को थोड़ा सा रोस्ट करके आप ले सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमने पनीर कट करके रखे थे ना, उसे अच्छे से डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से मैरिनेट कर देंगे। मैरिनेट करने के बाद हम इसे हाफ एन आवर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं मैरिनेशन के साथ। उसी बीच हम हमारा पराठा के लिए रेडी कर लेंगे। आप चाहे तो प्लेन पराठा भी बना सकते हो। मैं यहाँ पर लच्छा पराठा बना रही हूँ क्योंकि लच्छा पराठा रोल के साथ बहुत अच्छा लगता है। तो इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ दो बोल के करीब मैदा। आप चाहे तो आटा का भी यूज कर सकते हो। स्वाद अनुसार नमक, तीन टेबल स्पून शुगर और मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून ऑयल भी डाल रही हूँ। और सारे को हम अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक कप के करीब दूध। थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे और इसका एक सॉफ्ट डो रेडी कर लेंगे। डो रेडी करने के बाद इसे भी हम हाफ एन आवर के लिए कवर करके छोड़ देते हैं, थोड़ा सा ऑयल ऊपर से मसाज करने के बाद। ग्रीन चटनी हम यहाँ पर रेडी करेंगे। ग्रीन चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है रोल में। तो ग्रीन चटनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक मुट्ठी भर के धनिया और एक मुट्ठी भर के पुदीना, दो ग्रीन चिली, चार से पाँच गार्लिक, हाफ लेमन हम यहाँ पर स्क्वीज कर लेते हैं, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और एक टेबलस्पून मैं यहाँ पर बेसन डाल रही हूँ। ऐसा क्या करने से क्या होगा ना, थोड़ा सा थिक रहेगा हमारा चटनी। थोड़ा सा पानी डालकर हम इसे अच्छे से पीस लेते हैं। तो इसी बीच हमारे यहाँ पर पनीर भी अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं। तो चलते हैं इसे हम थोड़ा सा भून लेते हैं। पैन में हम लेंगे थोड़ा सा तेल। इसे अच्छे से गर्म होने के बाद जो हमने पनीर मैरिनेट करके रखे थे ना, सारे पनीर को हम इसमें ऐड ऑन कर लेते हैं। पनीर को ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ी देर के लिए भूनेंगे जब तक कि थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। जब ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए ना, अब हम इसमें थोड़ा सा सब्जियाँ भी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ शिमला मिर्च, कैरेट डाल रही हूँ और थोड़ा सा ऑनियन भी डाल रही हूँ। कैरेट, शिमला मिर्च और ऑनियन को हम जूलियन शेप में कट करके इसमें ऐड करेंगे और इसे ऐड करने के बाद हम इसे ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे, दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे, क्योंकि सब्जियों में वो क्रंचीपन हमें चाहिए। जब भी हम बाइट लेना, हमें सारे सब्जियों और पनीर सभी का टेस्ट हमें पता चलना चाहिए।
तो इसे हम ज़्यादा देर तक नहीं, दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे। तो ये हमारा अब हमारा मसाला भी रेडी हो चुके हैं। तो चलते हैं इसे साइड में कर लेते हैं। तो चलते हैं लच्छा पराठा की तरफ। मैं यहाँ पर फिर से अच्छे से नीड कर रही हूँ इसे डो को। जितना अच्छा नीड करेंगे ना उतना अच्छा पराठा बनेगा, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्ट भी बनता है दोस्तों। एक बार ज़रूर ट्राई करना। और इसमें से हम छोटे छोटे लोइयाँ निकाल लेते हैं। तो किस किस को रोल के साथ लच्छा पराठा खाना पसंद है एक बार ज़रूर मुझे बता देना। और आपको भी dinner idea कैसा लगा। कभी कभी बिंज करने का मन करता है, कभी कभी जंक खाने का मन करता है ना, तो आप इसे घर में ट्राई कर सकते हो। और इसे हम बहुत पतला बेल लेंगे। इसमें थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करने के बाद थोड़ा सा मैदा छिड़क देते हैं। ऐसा करने से इसका लच्छा बहुत अच्छे से निकल कर आएगा। और इसे हम कुछ इस तरीके से शेप दे देंगे। मैं जिस तरीके से बना रही हूँ ना बिल्कुल उसी तरीके से। थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़कने के बाद ही हम इसे बहुत पतला करके बेल लेते हैं। और इसे अच्छे से बेलने के बाद तो चलते हैं इसे अच्छे से सेकने के लिए, क्योंकि इसे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनाना भी ज़रूरी है, क्योंकि जितना क्रिस्पी लगेगा ना उतना मज़ा आएगा रोल खाने में। तो हम इसे पहले गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेते हैं, उसके बाद ही हम इसमें तेल ऐड करेंगे तो पराठा बहुत अच्छा बनता है, कच्चा बिल्कुल नहीं रहता है। अब पराठा बनने के बाद इसमें हम लगा लेते हैं ग्रीन धनिया चटनी, यानी धनिया पुदीना का चटनी लगा लेंगे अच्छे से स्प्रेड करके। और अब हम इसमें जो हमने पनीर का मसाला रेडी करके रखे थे, यानी कि पनीर टिक्का मसाला जो हमने रेडी करके रखे थे, उसे हम अच्छे से अरेंज कर लेते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ा सा प्याज को, रॉ प्याज को ही लच्छे में काट करके इसमें डाल रही हूँ। अब हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी स्प्रिंकल कर लेंगे। टोमाटो केचप भी स्प्रिंकल कर लेते हैं। अगर आपको मेयोनीज़ खाना पसंद है तो आप लगा सकते हो, पर मेयोनीज़ में थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ। आप अपने अकॉर्डिंगली इसे कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, पर ये ऐसे ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। और इसे हम अच्छे से रोल पेपर के साथ पैक कर लेते हैं। अब आपका डिनर रेसिपी बिल्कुल रेडी है दोस्तों। तो किस किस को क्या पसंद होता है ना, पराठा में बहुत ही ज़्यादा लच्छा और फ्लेकी होना पसंद होता है। तो आप क्या करेंगे ना, इसे इस तरीके से सेकने के बाद ही इसे थोड़ा सा मारपीट कर लेना, तो इससे अच्छे से लच्छा निकल कर आ जाता है। तो अब हम इसमें लगा लेते हैं ग्रीन चटनी भर भर के, और इसमें हम लगाएंगे फिर से पनीर टिक्का मसाला, लच्छे में कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा चाट मसाला, आप चाहे तो काली मिर्च भी स्प्रिंकल कर सकते हो, थोड़ा सा धनिया के पत्ते और टमाटो केचप। आप चाहे तो आप इसमें तंदूरी मेयो भी लगा सकते हो, सिंपल मेयो भी लगा सकते हो, या फिर चीज़ भी लगा सकते हो, पर मैं इसे सिंपली लेना पसंद करती हूँ। आपको मेरा रेसिपी कैसा लगा दोस्तों ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी please like share and subscribe. Thanks for watching.